नमस्ते दोस्तों, आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है आपके अपने YouTube channel POOJA GHAR SANSAR में। दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम जानने वाले हैं कि पीरियड मिस होने के कितने दिन पहले आपको pregnancy का सही लक्षण महसूस हो सकता है और कितने दिन पहले आप इन लक्षणों को देखकर समझ सकती हैं कि आपको गर्भधारण हो चुका है। जिन महिलाओं को कई महीनों से pregnancy कंसीव नहीं हो रही है, वो हर महीने ओवुलेशन के बाद ये जानना चाहती हैं कि प्रेग्नेंट हुई हैं या नहीं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत नॉलेजेबल साबित होने वाली है। इस वीडियो में आपको जितने भी मिथ और डाउट हैं वो सारे क्लियर हो जाएँगे कि प्रेग्नेंट होने के बाद आपको पीरियड मिस होने से पहले वो कौन-कौन से लक्षण महसूस करके देखना है और समझना है कि आपका इम्प्लांटेशन हो गया है सक्सेसफुली और आप गर्भधारण कर चुकी हैं। तो ये वीडियो बहुत ही नॉलेजेबल है, इस वीडियो को लास्ट तक जरूर देखें और जितने भी नए व्यूवर्स हैं वो जरूर चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का ऑप्शन प्रेस कर दें ताकि आपको ऐसे ही डेली मोस्ट लेटेस्ट और इंफॉर्मेशन से भरपूर वीडियो के नोटिफिकेशन मिलते रहें। आइए फ्रेंड्स, आज का टॉपिक स्टार्ट करते हैं। फ्रेंड्स, जैसे ही आपकी ओवुलेशन डेट आती है, यानी जब महिला प्रेग्नेंट होती है तो ये ओवुलेशन का ही समय होता है। जिन महिलाओं को कई महीनों से pregnancy कंसीव नहीं हो रही है वो अपने ओवुलेशन का बहुत ही ज़्यादा ध्यान रखती हैं। हर महीने आप ओवुलेशन के दौरान ही ट्राई करते हैं और उसके बाद आपको काफ़ी ज़्यादा जल्दबाजी होती है ये जानने की पीरियड मिस होने से पहले कि आपका गर्भधारण हो चुका है या नहीं, या फिर पीरियड मिस होने के कितने दिन पहले गर्भधारण के लक्षण महसूस होने लगते हैं। कई सारी स्टडी में ये बताया गया है फ्रेंड्स कि जो गर्भधारण होने के बाद लक्षण महसूस होते हैं महिलाओं में, वो पीरियड मिस होने के 6 से 14 दिन पहले महसूस होते हैं। लेकिन सभी महिलाओं के साथ ये होना जरूरी नहीं होता है। कई सारे प्रारंभिक लक्षण ऐसे होते हैं जिनकी जानकारी महिला को नहीं होती है और वो ठीक तरीके से समझ नहीं पाती हैं कि उनका गर्भधारण हुआ है या नहीं हुआ है। दोस्तों, तो आइए अब हम जानते हैं कि कौन-कौन सा सही लक्षण होता है जो गर्भधारण करते ही फील होने लगता है। यानी जब आपका ओवुलेशन होता है, आपने अनप्रोटेक्टिव रिलेशन बनाया और उसके बाद आपका इम्प्लांटेशन होता है, उसके बाद सबसे पहला जो लक्षण होता है फ्रेंड्स वो होता है आपके जवान, यानी आपके टेस्ट में चेंजेस आ जाता है। आपको गले में खराश महसूस हो सकता है, इसके साथ ही आपके स्तनों में भी चेंजेस महसूस किया जा सकता है। आपके स्तनों के आसपास का जो निप्पल एरिया के पास का जितनी भी स्पेस होती है वहाँ पे डार्कनेस आपको फील हो सकती है, ज़्यादा डार्क ब्राउन कलर का फील होगा। ऐसा इसलिए होता है कि गर्भधारण होते ही प्रोजेस्ट्रॉन का लेवल काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसकी वजह से गले में खराश होने लगती है और आपके स्तनों में भी चेंजेस हो जाता है। ज़्यादा स्तनों में सूजन महसूस हो सकता है और आपको एक चुभन सा महसूस हो सकता है। ये गर्भावस्था में पूरे 9 महीने में भी रहता है और पहले के 3 ट्राइमेस्टर में आपको ज़रूर दिखाई देगा। आपका जो पहला, दूसरा, तीसरा महीना है इसमें ये ज़्यादा महसूस होता है फ्रेंड्स। तो ये प्रारंभिक लक्षण है जो सबसे पहले फील होता है।
इसके बाद जो दूसरा लक्षण होता है फ्रेंड्स, वो होता है आपको बार बार उल्टी जैसा महसूस होना। बहुत सारी महिलाओं को पीरियड मिस होने के पहले ही सुबह के समय उल्टी की समस्या देखी जाती है, जिसे मॉर्निंग सिकनेस के नाम से कहा जाता है। ऐसा इसलिए होता है कि आपके शरीर में गर्भधारण करते ही प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन का लेवल बढ़ जाता है, जिसकी वजह से हार्मोन इनबैलेंस हो जाते हैं और इस दौरान आपको उल्टी की समस्या बढ़ जाती है, आपको उल्टी जैसा फील हो सकता है। कई सारी महिलाओं को पूरे नौ महीने ये परेशानी होती है। यूँ तो इसे मॉर्निंग सिकनेस कहा जाता है फ्रेंड्स, लेकिन ये परेशानी हो सकती है कि आपको दिन में कई बार महसूस हो। इसके अलावा जो तीसरा लक्षण होता है फ्रेंड्स, वो ये होता है कि आपको पेट में, पेट के नीचे, नाभि के नीचे ऐंठन सा महसूस होगा। ये आपको पेट के नीचे महसूस हो सकता है भाग में, नाभि के नीचे, या फिर आपको पीठ के निचले भाग में महसूस हो सकता है। ऐसा इसलिए होता है कि आपके गर्भाशय का साइज बढ़ने लगता है और दूसरी बात, आपका प्रोजेस्ट्रॉन लेवल काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाता है, जिसकी वजह से आपको इस तरीके के दर्द का महसूस हो सकता है होना। ये ज़्यादातर आपको सुबह के समय ही होगा जब आप सोकर उठती हैं। इसके बाद ही फ्रेंड्स, जो सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण symptoms होता है वो ये होता है कि आपके पीरियड मिस होने के तीन चार दिन पहले से आपको बहुत ज़्यादा यूरिन पास करने की समस्या हो सकती है। हो सकता है आप हर एक पाँच मिनट या दस मिनट पे यूरिन पास करो, क्योंकि इस समय आपकी किडनी पहले से ज़्यादा सक्रिय हो जाती है और जो आपकी यूरिन में ग्लूकोज लेवल होता है, जो शुगर की मात्रा होती है, उसकी फिल्ट्रेशन का काम अधिक बढ़ जाता है, जिसकी वजह से आपको बार-बार यूरिन लग सकती है। इसके बाद ही फ्रेंड, कई सारी महिलाओं को कई सारे खाने से अरुचि हो जाती है या फिर कई सारे खानों की फूड क्रेविंग हो जाती है। ऐसा इसलिए होता है क्योंकि आपके जबान का स्वाद बदल जाता है, साथ ही साथ आपकी जो लेवल है हार्मोन्स की वो भी बिगड़ती रहती है, तो जिस वजह से आपको बार-बार किसी चीज़ को खाने की इच्छा हो सकती है या फिर किसी चीज़ से आपको काफ़ी ज़्यादा दिक्कत भी हो सकती है। खाने से उल्टी वगैरह भी आती है। कई सारी महिलाओं को स्मेल से भी उल्टियाँ आने शुरू हो जाते हैं क्योंकि आपके नाक की सूंघने की शक्तियाँ भी बढ़ जाती है। इस समय आपका शरीर पहले से ज़्यादा सेंसिटिव हो जाता है। इसके साथ ही फ्रेंड, आपको एक और लक्षण दिखाई देगा कि आपके शरीर का तापमान बढ़ा हुआ रहता है। ऐसा इसलिए होता है हर गर्भवती महिला के साथ ही क्योंकि आपके शरीर में जो खून की मात्रा होती है वो बढ़ जाती है पहले से कई ज़्यादा, और इसके साथ ही आपका जो ब्लड सर्कुलेशन है वो भी बहुत तेज़ी से होता है क्योंकि एक नए भ्रूण के विकास के लिए शरीर को ऐसा करना पड़ता है प्राकृतिक तौर पे। तो जो आपके ये सारे symptoms होते हैं वो pregnancy के प्रारंभिक लक्षण होते हैं। और फ्रेंड्स, ये आपको पीरियड में सोने के पहले छः दिन पहले से महसूस होना शुरू हो सकता है। कई सारी महिलाओं में ये थोड़ा लेट भी हो सकता है और कई सारी महिलाओं में इम्प्लांटेशन के तुरंत बाद भी देखा जा सकता है फ्रेंड्स। तो आप बहुत ही अच्छा आसानी से ये समझ सकती हैं कि आपका गर्भधारण हो चुका है फ्रेंड्स। कई सारी महिलाओं को बहुत ज़्यादा थकावट भी होती है क्योंकि जब आपका सक्सेसफुली कंसीव हो जाता है तो इस समय आपके बॉडी को ऑक्सीजन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है एक नए भ्रूण के विकास के लिए। तो आपको हो सकता है कि पूरे दिन थकावट महसूस हो, साथ ही साथ आपके ब्लड का फ्लो भी बढ़ जाता है जिस वजह से थकावट आपको हो सकती है। तो ये जो सारे symptoms मैंने बताए हैं ये साइंटिफिकली प्रूफ है और कई सारी स्टडी में ये पता चल चुका है कि जब आपका सक्सेसफुली इम्प्लांटेशन हो जाता है, जब बच्चा यूट्रस की लाइनिंग में आके चिपक जाता है, तब यहाँ से आपको symptoms फील होने स्टार्ट हो जाते हैं। लेकिन फिर भी कई सारी महिलाओं में प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन का लेवल ठीक तरीके से प्रारंभिक दिनों में नहीं बढ़ता है, जिसकी वजह से लक्षण महसूस नहीं होते हैं। तो आपको हो सकता है कि पीरियड मिस होने के वन वीक के बाद या फिर तीन चार दिनों के बाद लक्षण महसूस होंगे, लेकिन जो लक्षण मैंने बताए हैं यही लक्षण प्रारंभिक होते हैं जो आपको फील होंगे और तब आप समझ सकती हैं कि आपको गर्भधारण हो चुका है। कई सारी महिलाओं के ये भी क्वेश्चन आते हैं कि जब ये लक्षण महसूस हो रहे हैं पीरियड के पहले तो क्या आप प्रेगनेंसी टेस्ट कर सकती हैं? तो फ्रेंड्स कंप्लीटली मैं आपको बताना चाहूँगी कि प्रेगनेंसी टेस्ट कई सारी महिलाओं के पॉजिटिव आती है, ऐसे लक्षण फील होते हैं तब पीरियड मिस होने के पहले करने पे, लेकिन ज़रूरी नहीं है कि हर एक महिला का पॉजिटिव ही रिजल्ट आए, क्योंकि जब आप प्रेगनेंसी टेस्ट करते हैं होम प्रेगनेंसी टेस्ट, तो यहाँ पे जो किट होता है इसमें बीटा एचसीजी का लेवल चेक किया जाता है। बीटा एचसीजी जो है डेवलप होने में थोड़ा टाइम लगता है। जब आपका इम्प्लांटेशन हो जाता है इसके करीब चार से पाँच दिन या सप्ताह भर के बाद बीटा एचसीजी का लेवल बढ़ना स्टार्ट होता है। तो जब भी आप प्रेगनेंसी टेस्ट करेंगे तो इसके सही रिपोर्ट और रिजल्ट के लिए आप मॉर्निंग का यूरिन सैंपल लें और इसी से टेस्ट करें और पीरियड मिस होने के वन वीक बाद ही प्रेगनेंसी टेस्ट करें तो आपकी पॉजिटिव रिजल्ट आ सकती है और सही रिपोर्ट आपको पता चल जाएगी। अगर फिर भी आपके पीरियड मिस होने के बाद भी निगेटिव रिजल्ट आ रहे हैं, वन वीक बाद भी आपने चेक किया, तो फिर से आपको तीन चार दिन बाद दोबारा टेस्ट करना चाहिए, क्योंकि हो सकता है कि कई सारी महिलाओं में बीटा एचसीजी ठीक से डेवलप नहीं होता है, बाद में ये अच्छे से डेवलप हो जाता है तीन चार दिनों के बाद। तो आप दो बार प्रेगनेंसी टेस्ट जरूर करें अगर आपको पीरियड मिस हो गए हैं और आपको डिले हो रहा है। एक बार नेगेटिव भी रिजल्ट आया तो फिर बाद में पॉजिटिव आ सकता है, क्योंकि हार्मोन इस समय अच्छे से बढ़ जाएंगे। तो आई रियली होप आपके कई सारे डाउट और मिथ इस वीडियो में क्लियर हो गए होंगे। कौन से लक्षण सही है और कितने दिन पहले महसूस करना है ये भी आप जान चुकी हैं। तो इस वीडियो से अगर आपकी कोई भी क्वेरी है तो आप कमेंट सेक्शन में पूछ सकती हैं। फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आई है तो लाइक जरूर करना, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कर देना और सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर ऑन कर लेना। फिर से मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ, तब तक अपना ख्याल रखिए दोस्तों। टेक केयर, नमस्कार।